IFFCO Phulpur में मंगलवार रात एक पाइप में तकनीकी खराब से अमोनिया गैस लीक हो गई। इस घटना से वहां पर हड़कंप मच गया। अमोनिया गैस की चपेट में आने से 18 कर्मचारी वहीं पर अचेत होने लगे। इसमें चार की हालत गंभीर होने पर शहर के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सूचना मिलने पर पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी भी मौके पर पहुंचे हैं। देर रात तक दो कर्मचारियों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि IFFCO की पी वन यूनिट में मंगलवार रात 11 बजे गैस पाइपलाइन में कुछ तकनीकी खराबी के चलते गैस लीक होने लगी, जिसे वहां मौजूद कर्मचारियों ने ठीक करने की कोशिश की, जिसकी चपेट में आने से दो अधिकारियों की मौके पर ही मौत हो गई है। आपको बता दें कि इसी के साथ ही दर्जनों कर्मचारी घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराए गए हैं। सूचना मिलने पर मौके पर एक्सपर्ट पहुंचे, जहां पर उन्होंने स्थिति को नियंत्रण में किया। इसके बाद कहीं जाकर गैस रिसाव को रोका जा सका, लेकिन तब तक 18 लोग इसकी चपेट में आ चुके थे, जिसमें से दो ने दम तोड़ दिया है। IFFCO के पीआरओ विश्वजीत श्रीवास्तव ने गैस लीक होने की पुष्टि की है। बताया जा रहा है कि अमोनिया की चपेट में आने से कई लोग इसमें घायल हुए हैं। वहीं इस पूरे मामले पर सीएम योगी ने भी शोक जताया है। उन्होंने प्रयागराज जिला प्रशासन के अधिकारियों को घटना में घायलों को समुचित उपचार का निर्देश दिया है। सीएम योगी ने घटना में मारे गए लोगों की आत्मा की शांति की प्रार्थना करते हुए शोक संतप्त परिजनों के प्रति अपनी संवेदनाएं व्यक्त की हैं।